हाय गाइस, इस सवाल, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हमारा सवाल Largest Area Histogram का Solution. तो देखिए, ये मैंने आपको बताया था लास्ट टाइम कि आपको एक बार चार्ट मिला है, ये है वो बार चार्ट कि जिसके अंदर ये छः हाइट का आपके पास एक बार है, फिर दो हाइट का, फिर पाँच का, फिर चार का, फिर पाँच का, फिर एक का, फिर छः का। आपको बताना वो सबसे बड़ा रेक्टेंगल इसके अंदर जिसका एरिया सबसे ज़्यादा हो। तो मैंने एक आपको अप्रोच दिया था, वो अप्रोच ये था कि आप देखो सिक्स हाइट को अगर अजम्पशन है, एक और अजम्पशन भी बहुत ज़रूरी है कि हर एक बार की विड्थ वन है, तो अगर सिक्स हाइट को आप अपना बेस मान लें तो ये रेक्टेंगल ज़्यादा फैल नहीं पाएगा, वो अगला ही टू का है तो उससे बड़ा रेक्टेंगल बनेगा नहीं। तो सिक्स को बेस बनाकर मैं सिक्स इंटू वन का रेक्टेंगल बना पाऊँगा। टू को बेस बनाकर मैं चौड़ा सा रेक्टेंगल बना सकता हूँ, ये बड़ा, इतना बड़ा रेक्टेंगल बना सकता हूँ पाँच विड्थ का, तो टू इंटू फाइव टेन। पाँच को बेस बनाकर फाइव इंटू वन, चौड़ा रेक्टेंगल नहीं बनेगा, वो इधर ना फैल पाएगा ना इधर फैल पाएगा। चार की हाइट वाला रेक्टेंगल इधर यहाँ तक फैलेगा, इधर यहाँ तक फैलेगा, तो फोर इंटू थ्री ट्वेल्व। अब पाँच की हाइट वाला ट्रायंगल रेक्टेंगल ना उधर फैलेगा ना उधर फैलेगा, तो फाइव इंटू वन। वन वाला रेक्टेंगल अगर आप ध्यान से देखें तो इधर यहाँ तक फैलेगा और इधर ऑल द वे यहाँ तक फैल जाएगा। हाइट बेचारे की वन है, सातों के सातों एलिमेंट ले लिए तो वन इंटू सेवन एरिया देगा, सिक्स वाला रेक्टेंगल फैल नहीं पाएगा। ठीक है, तो हम क्या कह रहे हैं, हर एक को, हर एक बार को, हर एक बार को आप हाइट की तौर पर मान के देखिए और उसको दोनों तरफ फैला कर देखिए वो कहाँ तक फैल सकता है। वो जहाँ तक फैल सकता है तो, अ, वहाँ तक उसकी विड्थ हो जाएगी, हाइट इंटू विड्थ से हमको एरिया मिल जाएगा। ठीक है, मगर जो मैं अप्रोच बोल रहा हूँ, अगर हमने पर एलिमेंट ऐसा किया, सोच के देखिएगा एक बार, पर एलिमेंट क्या किया, फोर के लिए मैं करके दिखाता हूँ आपको। अगर पर एलिमेंट हमने ये डिसाइड किया कि ये कहाँ तक फैल सकता है, तो देखिएगा अगर मैं फोर के लिए डिसाइड करूँ ये कहाँ तक फैल सकता है, इधर यहाँ तक फैल सकता है, इसके बाद नहीं फैल सकता, इधर इधर तक यहाँ तक फैल सकता है, इसके बाद नहीं फैल सकता, तो एक लूप तो ये पता करने में लग जाएगा कि ये फोर कहाँ तक फैल सकता है, फिर उसकी मल्टीप्लिकेशन होगी, फिर हर एक को हम बेस मान के फैलाने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो अपना एन स्क्वायर का कोड हो जाएगा, समहाउ इसको हमें ओ एन में ही करना है। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात एक बार देख के सम-, सोच के समझिए, आपको समझ में आएगी ये बात कि जब फोर फैलता है ना, वो राइट साइड में पता है कहाँ तक फैलता है, नेक्स्ट स्मॉलर एलिमेंट तक, नेक्स्ट स्मॉलर एलिमेंट तक वो फैलता है। नेक्स्ट स्मॉलर एलिमेंट जब तक उसे उससे बड़े एलिमेंट्स मिलते रहते हैं वो फैलता रहता है, जैसे उसे छोटा एलिमेंट मिलता है तो वो कहता है कि हाँ वो मेरी बाउंड्री है, उससे आगे मैं नहीं जा पाऊंगा। Next smaller element on the right उसकी राइट बाउंड्री है, next smaller element on the left उसकी लेफ्ट बाउंड्री है। ठीक है, अगर आपको इसमें नहीं दिख रहा है ये चीज़ तो मैं थोड़ा सा इसको एक और एग्जांपल ले लेता हूँ, जैसे ये एक ले लिया, वैल्यूज़ नहीं लेता हूँ तो यूँ रैंडमली बना लेता हूँ।
ठीक है, जैसे हम इन भाई साहब की अगर बात करें या किसी इन किसी की भी बात कर सकते हैं, इनकी बात कर सकते हैं, तो ये देखिए राइट पर ये कहाँ तक फैलेंगे, राइट साइड पर ये वाले भाई साहब फैल पाएंगे, फैल पाएंगे, यहाँ तक फैल पाएंगे, इसमें भी फैल जाएंगे, इससे आगे नहीं फैलेंगे, इससे आगे नहीं फैलेंगे क्योंकि इससे आगे इनसे छोटा एलिमेंट है, तो वो वहाँ तक फैल पाए, next small element on the right तक फैल पाए, और लेफ्ट साइड पर वो फैल ही नहीं पाएंगे क्योंकि इमीडिएटली अगला ही एलिमेंट उनसे छोटा है। ठीक है, तो मैं इसको थोड़ा अगर कोड को बदल दूँ, इसको पिक्चर को थोड़ा बदल दूँ, मैं ऐसा कर दूँ तो देखिएगा आपका अंदाज़ा बदल जाएगा। तो अब ये लेफ्ट साइड पर यहाँ फैल पाएंगे, इसके अंदर से भी फैल पाएंगे, इसके अंदर से भी फैल पाएंगे और यहाँ जाके रुक जाएंगे। यहाँ जाके रुक गए क्योंकि अगला एलिमेंट छोटा है। तो next small element on the left उसकी लेफ्ट बाउंड्री है, next small element on the right उसकी राइट बाउंड्री है, वो इतना फैल पाया करते हैं। ठीक है, तो बेसिकली आपको हर एलिमेंट के लिए उनका next smaller element on the left चाहिए और next smaller element on the right चाहिए। वो मिलने के बाद आप विड्थ निकाल पाएंगे किसी की भी। जो हमारा डेटा था उसके हिसाब से मैं ड्रॉ करता हूँ। That was I think six two five four five one six. ठीक है, तो ये अपना डेटा था six two five four five one six. तो हर एलिमेंट के लिए next smaller element on the left और next smaller element on the right मेरा निकालने की इच्छा है। अब उस कोड को मैं बहुत समझाऊंगा नहीं, वो मैं कोड जल्दी से लिख दूंगा। तो देखिएगा, मैं एक बना रहा हूँ राइट बाउंड्री। अब ये वाली बात मैं एक बोलता हूँ तो ध्यान से सुनिएगा। Right boundary is basically next smaller element on the right, और एक हमें क्या बनाना है, इसी जैसा थोड़ी देर बाद जो हम लिखेंगे लेफ्ट बाउंड्री, कुछ लॉजिक लिखेंगे जिससे इसको भर लेंगे, दोनों को भर लेंगे। तो इसमें पता है क्या है, मैं उनकी वैल्यूज़ नहीं रखने वाला, मैं ये नहीं रखने वाला कि फोर का नेक्स्ट स्मॉल एलिमेंट वन है, मैं ये नहीं रखने वाला, मैं ये रखने वाला हूँ फोर का नेक्स्ट स्मॉल एलिमेंट का इंडेक्स क्या है, फोर के next small element on the left का इंडेक्स क्या है, मैं वो इंडेक्स रखने वाला हूँ, क्योंकि इंडेक्स में से इंडेक्स सब्ट्रैक्ट करूंगा तो मुझे क्या देखने को मिलेगा, इंडेक्स में से इंडेक्स सब्ट्रैक्ट करूंगा तो मुझे विड्थ देखने को मिलेगी। Six two five four five one six, इसका इंडेक्स है zero one two three four five six. जिसे अगर आपको फोर की विड्थ जाननी हो तो ध्यान से देखिएगा, फोर का next smaller element on the right का इंडेक्स है फाइव और next smaller element on the left का इंडेक्स है वन, फाइव माइनस वन होता है फोर और उसकी विड्थ है थ्री। तो right boundary minus left boundary minus one उसकी विड्थ होगी। ठीक है, तो मैं ये इंडेक्स स्टोर करने वाला हूँ, N S C next small element on the right, N S C index on the right, N S C index on the left.
ठीक है, तो अगर ये दोनों मेरे पास हों तो देखिए मैक्स एरिया फिर बहुत आसान है, फिर हमने सिर्फ एक लूप लगाना है array dot length I plus plus. ठीक है, तो विड्थ कैसे आ जाएगी, right boundary of I minus left boundary of I minus one. ठीक है, और एरिया कैसे आ जाएगा, जितना उसकी हाइट है वो हाइट तो उसकी एरे ऑफ आई में पड़ी है इनटू विड्थ, और अगर ये एरिया मैक्स एरिया से ज़्यादा है तो हम मैक्स एरिया को कर लेंगे बेटा अपडेट। ठीक है, और बाहर निकल कर हम मैक्स एरिया को कर लेंगे प्रिंट। ठीक है, अब रह गया राइट बाउंड्री और लेफ्ट बाउंड्री निकालना, जो कि अपने आप में एक छोटी सी प्रॉब्लम है, next smaller index on the right. ठीक है, ऑन द राइट के लिए आप राइट टू लेफ्ट लूप चलाइए, ऑन द लेफ्ट के लिए लेफ्ट टू राइट लूप चलाइएगा। ठीक है, ये एक वाला कोड आपने करा हुआ, आपने बेसिकली किया था next greater element on the right from right to left का लूप, तो मैं वही इस्तेमाल करूंगा, stack of integer S T equal to new. तो अब ये, अब ये कोई मुश्किल का सवाल आपके लिए नहीं होना चाहिए। Stack dot push array dot length minus one, आखिरी वाले का इंडेक्स मैंने इसमें डाल लिया है। ठीक है, तो आखिरी वाले को मैं वो भी दे दूंगा राइट बाउंड्री ऑफ लास्ट वाला बंदा, कि तुम्हारा next smaller element on the right क्या है। जिसका नेक्स्ट स्मॉलर एलिमेंट ना मिले ऑन द राइट साइड, आप by default array dot length मान लीजिए। ठीक है, मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि आप ये समझ लीजिए, अगर कोई एलिमेंट ऐसा है, जैसे अगर ये 15 होता और उसका नेक्स्ट स्मॉलर एलिमेंट, या अगर ये बहुत छोटा होता, ये 0 होता, इसका नेक्स्ट स्मॉलर एलिमेंट होता ही नहीं, तो जिसका राइट साइड पे कोई स्मॉलर एलिमेंट नहीं है वो इस स्पॉट को आप next small element on the right मान लीजिए। जिसका लेफ्ट साइड पर नेक्स्ट स्मॉल एलिमेंट ना मिले तो आप यहाँ पर मान लीजिए कि उसका नेक्स्ट स्मॉल एलिमेंट है। दोबारा से अपनी बात बोलता हूँ, आपको नहीं समझ में आई होगी तो अगर किसी एलिमेंट का next smaller element on the right ना मिले, जैसे अगर ये 4 के बजाय 0 होता तो इसका next small element on the right होता ही नहीं, तो उस केस में इस स्पॉट को एरे डॉट लेंथ को उसका राइट में सबसे छोटा एलिमेंट मान लीजिए, और same for left minus one को उसका सबसे छोटा स्पॉट मान लीजिए। ठीक है, मतलब ये मान लीजिए कि इस पूरे एरे के इस तरफ बहुत बड़ी खाई है, बहुत छोटी सी वैल्यू है कोई, और इस तरफ भी खाई है, ताकि हर एक की बाउंड्री यहाँ से लेकर यहाँ तक के बीच में आ ही जाए। जिसकी बाउंड्री एरे के अंदर ना आए, क्योंकि नेक्स्ट स्मॉल एलिमेंट मिला ही नहीं, जैसे 1 की इस तरफ को नहीं आएगी तो 1 की इस तरफ ये बाउंड्री मान ली जाएगी, और 1 की उस तरफ 1 से छोटा कोई नहीं है तो उस तरफ बाउंड्री नहीं आएगी तो 1 की बाउंड्री ये मान ली जाएगी। तो उससे जब हम right boundary minus left boundary minus one करेंगे तो हमें सारे के सारे एरे मिल जाएंगे। जैसे 1 की राइट बाउंड्री सोचो, हमें 7 नाम का इंडेक्स मिलने वाला है जो एरे की लेंथ है। 1 की लेफ्ट बाउंड्री सोचो, हमें माइनस वन मिलने वाला है, और seven minus minus one minus one अगर मैं करूँगा तो मुझको 7 मिल जाएगा विड्थ, जो कि सबके सबको मिलाकर विड्थ मिलती है। ठीक है, तो मैंने डिफॉल्ट ऐसे रखे हैं, राइट साइड का डिफॉल्ट रखा है एरे डॉट लेंथ और लेफ्ट साइड का डिफॉल्ट रखा है माइनस वन।
तो आखिरी बंदे के लिए राइट साइड पर से छोटा कोई होता नहीं तो उसका राइट साइड साइड का छोटे एलिमेंट का इंडेक्स एरे डॉट लेंथ माना जाएगा। अब मैं लूप चलाता हूँ उल्टा, array dot length minus two से चलाता हूँ, ज़ीरो की तरफ चलाता हूँ, आई माइनस माइनस करके चलाता हूँ। ये चला दिया हमने लूप। अब इफ़ नहीं होता था वाइल हुआ करता था, while while stack dot size is greater than zero and and जब तक स्टैक में बंदे हैं and and array of I छोटा है किससे, array of stack dot peek से, जो एरे जो स्टैक में पड़ा है उनसे एरे ऑफ आई छोटा है, तो सारे बड़ों को पॉप करा देगा वो। वो रुकेगा तब जब उसे अपने से छोटा बंदा मिलेगा। वो छोटे पे क्यों रुकेगा? क्योंकि छोटे वाला बंदा ही उसकी बाउंड्री है, ठीक है। तो स्टैक डॉट पीक, बड़ों को उसने पॉप करा दिया और छोटों पे उसने आंसर स्टोर कर लिया। लेकिन ऐसा हो सकता है बाहर आने के दो रीज़न हो सकते हैं, स्टैक का साइज ज़ीरो हो गया हो या आपसे छोटा बंदा आ गया हो। अगर आपसे छोटा बंदा आ गया है तो वही जवाब है, और अगर स्टैक खाली हो गई है तो एरे डॉट लेंथ को जवाब माना जाएगा। लास्ट में पुश करना ना भूलें। तो इससे आपको लेफ्ट बाउंड्री मिल गई है, बहुत ही सिमिलर कोड होगा, ये राइट बाउंड्री मिल गई है, बहुत ही सिमिलर कोड होगा लेफ्ट बाउंड्री के लिए। लेकिन ये किधर से स्टार्ट होगा, ये इस तरफ से स्टार्ट होगा। आप ज़ीरो को पुश कीजिए और ज़ीरो की लेफ्ट बाउंड्री, ज़ीरो की लेफ्ट बाउंड्री माइनस वन होगी, क्योंकि ज़ीरो के लेफ्ट में कोई है ही नहीं, ठीक है। तो उसकी तो डिफ़ॉल्ट देनी पड़ेगी, that is minus one. Loop चलेगा बेटा इसमें वन से, ज़ीरो का काम तो हो गया, तो वन से लूप चलेगा, एरे डॉट लेंथ की तरफ चलेगा, आई प्लस प्लस। तो चिंता नहीं करिए, इस कोड को मैं करा के दिखाऊंगा आपको थोड़ी देर में। पॉप किया तो इसमें लेफ्ट की बाउंड्री आपको मिलेगी जिसको आप माइनस वन कह दोगे। मैं इस कोड को दो मिनट में ड्राई रन करने वाला हूँ, तो जिनको नहीं समझ में आया उनको उस ड्राई रन से समझ में आने की भारी संभावना है, ठीक है। तो लाइए इसे चलाएं। तो ये इसने कुछ बोला, कैन नॉट फाइंड सिंबल, एरे नहीं मिला इसको क्योंकि मैंने इसका नाम ए रखा हुआ है, तो उसका नाम मैंने एरे कर दिया है। तो एक्सेप्ट हो रहा है और मैं अब सारे टेस्ट के लिए चलाता हूँ तो भी एक्सेप्ट हो रहा है। तो ये चल गया है। लाइए इसको हम एक बार मैं आपको ड्राई रन कराऊँ कि कैसे इसे सॉल्व किया गया। तो देखिएगा भाई साहब, पहले सबकी राइट बाउंड्री निकाली गई थी, तो राइट बाउंड्री इधर से इधर की तरफ निकाली गई थी। मैंने क्या कहा था, इस सिक्स को ये इंडेक्स अंदर रखें, बाहर उसकी वैल्यू दिखाएंगे, इसको डाल लिया, ठीक है, सिक्स सिक्स को आपने डाल दिया और इसको आपने बोला सेवन, ये राइट बाउंड्री है कि तुम्हारी राइट बाउंड्री है। अब अगले वाला छोटों को पॉप कराता, बड़ों को पॉप नहीं करा पाता है, तो वन, तो फाइव इंडेक्स पर पड़ा हुआ वन पुश हो गया, फाइव इंडेक्स पर पड़ा हुआ वन पुश हो गया, ठीक है, और वो पॉप नहीं करा पाया था, ठीक है, तो उसका वो पॉप नहीं करा पाया। हम पुश तो तीसरे नंबर पर करते हैं ना, पहला होता है पॉप, फिर होता है आंसर, फिर होता है पुश, ठीक है। तो उसने पहले पॉप कराने की कोशिश करी, वो पॉप नहीं करा पाया। इनफैक्ट ना मैं यहाँ पर इंडेक्स तो अलग से दिखा लेंगे, यहाँ पर हम वैल्यूज ही दिखा लेते हैं। सिक्स को पुश किया था, उसकी राइट बाउंड्री सेवन थी, वन आया, पॉप नहीं कर पाया, उसकी राइट बाउंड्री सिक्स हो गई, तो सिक्स का इंडेक्स लिख दें यहाँ पर और उसको पुश कर दें। फाइव आया और छोटों को पॉप करा देगा, वन को पॉप करा दिया, बड़ों को पॉप कराते हैं, सॉरी माय मिस्टेक, हमें ध्यान से देखना होगा, वो बड़ों को पॉप कराते हैं। हाँ, जब तक आपको आपसे बड़े मिलते रहते हैं, array of stack dot peek, आप छोटे हैं और जो स्टैक में पड़ा है वो बड़ा है, तब तक आप पॉप कराते हैं, बड़ों को पॉप कराते हैं, छोटों को छोड़ देते हैं, छोटों को छोड़ देते हैं। तो मैं इसको दोबारा से एक बार ट्राई रन कर रहा हूँ because I had made a mistake. सबसे पहला एलिमेंट सिक्स, उसकी राइट बाउंड्री सेवन, वन आया, बड़ों को पॉप कराएगा, सिक्स को पॉप करा दिया, स्टैक खाली हो गया। जब स्टैक खाली हो जाती है तो सेवन को एरे डॉट लेंथ को ही आपका राइट मान लिया जाता है, वो पुश हो गया। फाइव आया, छोटों को पॉप नहीं करा पाएगा, पॉप नहीं करा पाएगा, आंसर ले लेगा कि वन ही उसका small element on the right है, which is true as well, उसका इंडेक्स डाल लीजिए, वन को स्टोर कर लिया, उसका इंडेक्स स्टोर कर लिया और खुद पुश हो गया। फोर आया, फोर आया तो बड़ों को पॉप कराएगा, फाइव को तो पॉप करा दिया, वन पर अटक गया, वन को पॉप नहीं करा पाया, बिल्कुल सही बात, वन अनलीश हो गया, अनवील हो गया, वो उसका next small element on the right है, तो वन नहीं लिखेंगे यहाँ पर, उसका इंडेक्स लिखेंगे। असल में स्टैक में भी इंडेक्स ही स्टोर कर रहे हैं, पर समझाने में दिक्कत हो रही है इसलिए मुझे वैल्यू दिखा रहा हूँ आपको। तो फाइव, फाइव का मतलब वन को स्टोर किया है मैंने यहाँ पर। अब फोर पुश हो गया, फाइव आया, किन को, बड़ों को पॉप करता है, छोटों को पॉप नहीं करता है। फाइव फोर को पॉप नहीं कर पाया, पॉप नहीं कर पाया तो फोर का इंडेक्स उसने अपना next small element on the right मान लिया, which is true as well. पाँच का नेक्स्ट स्मॉल एलिमेंट फोर ही है और खुद पुश हो गया। टू आया, बड़ों को पॉप करेगा, फाइव को पॉप कर देगा, फोर को पॉप कर देगा, वन को पॉप नहीं कर पाएगा। टू पे समझ में आने की भारी संभावना, फाइव को पॉप कर दिया, फोर को पॉप कर दिया, वन को पॉप नहीं कर पाया, which is correct as well. Five और फोर को पॉप करेगा पर वन तो उससे छोटा है, तो वन तो उसका जवाब है, तो मैं टू के सामने वन या वन का इंडेक्स फाइव लिख दूंगा और फिर टू पुश हो जाएगा। सिक्स आया तो बड़ों को पॉप करते हैं, छोटों को पॉप नहीं करते, ना टू को पॉप कर पाएगा ना वन को, तो टू ही इसका आंसर हो जाएगा। टू का इंडेक्स वन उसका आंसर हो गया। तो सबकी राइट बाउंड्रीज देखिए, सिक्स की राइट बाउंड्री है one index, which is correct. Two की राइट बाउंड्री है fifth index which is correct. Five की राइट बाउंड्री है third index which is correct. Four की राइट बाउंड्री है fifth index which is correct. Five की राइट बाउंड्री है fifth index which is correct. One की राइट बाउंड्री है seventh index which is correct. Six की राइट बाउंड्री है सेवन विच इज करेक्ट. अब सिमिलरली लेफ्ट बाउंड्री बनाएंगे, उसमें डिफॉल्ट माइनस वन का होगा, इधर से चलते हुए बनाएंगे लेफ्ट बाउंड्री। तो इसकी लेफ्ट बाउंड्री है माइनस वन और इसी को पुश कर लिया स्टैक में सिक्स। टू आया, बड़ों को पॉप करते हैं, सिक्स को पॉप कर दिया, स्टैक खाली हो गई, स्टैक खाली हो गई तो लेफ्ट बाउंड्री माना जाएगा और टू पुश हो गया। फाइव पॉप नहीं करा पाएगा तो टू उसका next small element on the left बन गया जिसका इंडेक्स है वन और फिर वो पुश हो गया। फोर आया, बड़ों को पॉप कराएगा, छोटों को पॉप नहीं करा पाएगा तो बड़े को पॉप करा दिया, छोटा उसका बाउंड्री बन गया। फोर ने फाइव को पॉप कराया, टू पे रुक गया तो टू का इंडेक्स यहाँ स्टोर कर लिया और फोर पुश हो गया। फाइव आया तो छोटों को पॉप नहीं करा पाते तो फोर ही, फोर ही उसकी बन गई लेफ्ट बाउंड्री। अब आया वन तो ये बड़ों को पॉप कराएगा, फोर को भी पॉप कराएगा, टू को खाली हो गया, फोर और टू को पॉप कराएगा, खाली हो गया, तो उस तरफ उसकी लेफ्ट बाउंड्री माइनस वन हो गई। अब वन पुश हुआ, सिक्स इसको पॉप नहीं करा पाएगा तो यही उसकी राइट बाउंड्री हो जाएगी, दैट इज फाइव, और आपका काम खत्म हो गया। लास्ट में सिक्स पुश हो जाएगा जिससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब आपके पास लेफ्ट बाउंड्री भी है, राइट बाउंड्री भी है। अब पहले बंदे को देखिए, सिक्स की राइट बाउंड्री है वन, लेफ्ट बाउंड्री है माइनस वन, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक वाइड है वो, तो उसकी विड्थ कितनी हुई, this spot minus this spot minus one, तो इसमें से इसको माइनस किया तो इसकी वन माइनस माइनस वन तो टू होता है, टू माइनस वन वन, विड्थ हुई one, six into one, area मिला हमको छः। टू के लिए right boundary is five, left boundary is minus one, width कितनी हुई पाँच माइनस माइनस एक, मतलब लेफ्ट अपनी बाउंड्री है, विड्थ होती है right minus left minus one, तो पाँच माइनस माइनस एक, छः माइनस एक इज पाँच, तो two into five ten, two into five ten अपना एरिया हुआ। फाइव के लिए थ्री इस तरफ, देखिए राइट बाउंड्री थ्री है, लेफ्ट बाउंड्री वन है, जो कि करेक्ट भी है, तो three minus one two, two minus one is one, five into one is five, तो अपने को मिल रहा है सिक्स टेन फाइव। बल्कि मैं विड्थ लिखना पसंद करूंगा हर जगह, तो सिक्स की विड्थ है one minus minus one, minus one is one, five minus minus one, six minus one is five, तो इसके लिए three minus one minus one is one, मतलब right minus left minus one basically. Four के लिए, फोर के लिए फाइव इस तरफ है और वन उस तरफ है, तो five minus one four, four minus one is three. इस वाले फाइव के लिए इस तरफ फाइव उस तरफ थ्री, तो five minus three two, two minus one is one. इस वाले वन के लिए इस तरफ सेवन उस तरफ minus one, seven minus minus one is eight, eight minus one is seven. इस सिक्स के लिए इस तरफ सात इस तरफ पाँच, सात माइनस पाँच दो, दो माइनस एक इज एक, ये विड्थ हो गई। अब मल्टीप्लाई करो, six into one is six, two into five is ten, five into one is five, four into three is twelve, five into one is five, one into seven is seven, six into one is सिक्स, सबसे बड़ा एरिया ट्वेल्व है। तो बेसिकली आपने हर हाइट के लिए उसकी लेफ्ट बाउंड्री राइट बाउंड्री निकाल कर उसकी हाइट से मल्टीप्लाई किया right minus left minus one को, तो आपको विड्थ मिल गई थी, हाइट मिल गई थी, सबके एरिया आपने निकाल लिए, उन एरियाज में जो सबसे बड़ा आया वो आपका जवाब बन गया। आई होप आपको ये समझ में आया है, ठीक है। तो अब हम किसी नेक्स्ट सवाल में मिलेंगे, आ, वो भी स्टैक्स के यूज़ पर ही अभी लेक्चर चल रहा है। तो these are pretty fun questions, these are fun questions क्योंकि अगर आप इसमें ट्रिक नहीं लगाएंगे तो आप बहुत आसानी से ओ एन स्क्वायर पे चले जाएंगे। स्टैक्स की मदद से आप इसे ओ एन पे रख पा रहे हैं क्योंकि इसमें नेक्स्ट स्मॉल एलिमेंट यूज़ किया है वो ओ एन होता है, तो सारा लॉजिक ही ओ एन बन गया है। This is a correction that I am making in the largest area histogram question. तो हमने इस क्वेश्चन में क्या किया था, हम राइट बाउंड्री और लेफ्ट बाउंड्री निकाला करते थे, और राइट बाउंड्री निकालने के लिए हम नेक्स्ट स्मॉलर एलिमेंट ढूंढते थे, और राइट लेफ्ट बाउंड्री निकालने के लिए next smaller element on the left ढूंढा करते थे। तो जब पॉप कराते थे हम, हम तब पॉप कराते थे जब स्टैक में बड़ी वैल्यू पड़ी है, पर बराबर वाली को भी पॉप कराना होगा क्योंकि आप एक्चुअली नेक्स्ट स्मॉलर ढूंढ रहे हो, नेक्स्ट स्मॉलर और इक्वल नहीं ढूंढ रहे हो, तो बराबर वाले को भी पॉप कराना होगा। अगर स्टैक में बड़ा वैल्यू पड़ा है या बराबर वैल्यू पड़ा है तो पॉप कराना होगा, राइट बाउंड्री के लिए भी, लेफ्ट बाउंड्री के लिए भी। So this is the correction that I have made in the question because people suggested to me and I have updated the test cases. So now the new code would pass according to the new test cases. ठीक है, thank you very much, see you in the next video, bye bye.